हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 2.3 का Question number 4। तो Question number 4 हमारा क्या है, find using distributive property. Distributive property का इस्तेमाल करना है और हमें ये सारे प्रोडक्ट फाइंड आउट करने हैं। अब एक चीज़ देखो, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी हमारी क्या होती है कि अगर ए बी सी हमारे Whole Numbers हैं तो ये क्या होता है, ए बी प्लस सी ये हमारा इक्वल होता है A into B plus A into C. ठीक है, अब यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे कि हम इन नंबर को पहले क्या करेंगे, बी प्लस सी फॉर्म में लिख लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ए वाले पार्ट के लिए यहाँ पे हमने 728 को ऐसे ही लिखा, 101 को हमने क्या लिखा, 100 प्लस 1। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा 728 इंटू 100 प्लस 728 इंटू 1। अब यहाँ पे 100 से मल्टीप्लाई करना आसान है, 728 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 728 और दो ज़ीरो लगा देंगे आगे। यहाँ पे 728 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 1 से तो ये हमें 728 मिल जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों को ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं 72800, यहाँ पे 728, यहाँ पे एडिशन वाला साइन लगा देंगे। ज़ीरो में एट ऐड करेंगे ये एट हो जाएगा, ज़ीरो प्लस टू टू हो जाएगा, एट प्लस सेवन हमारा फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन का फाइव लिखेंगे यहाँ, वन लिखेंगे यहाँ, वन प्लस टू हमारा हो जाएगा थ्री और सेवन को ऐसे ही लिख देंगे। ये हमारा आ जाएगा 73,528। ये हमारा आंसर आ गया। अब बी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो बी वाला पार्ट हमारा किस तरह से, 5437 इंटू वन थाउजेंड वन, इसी का इस्तेमाल करेंगे हम, इसको बी प्लस सी में लिख लेंगे। तो ये हो जाएगा 5437 इंटू वन थाउजेंड प्लस वन, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 5437 इंटू वन थाउजेंड प्लस 5437 इंटू वन। अब इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना आसान है, 5437 को हम 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा 5437। बाकी ये तीन जीरो आगे लगा देंगे, 1 2 3 प्लस इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे 5437। अब इन दोनों को हम ऐड कर लेते हैं, तो यहाँ पे हम ऐड कर लेंगे 5437 1 2 3 और यहाँ पे ये 5437 इधर से लिखते हैं 7345 यहाँ पे एडिशन वाला साइन लगा देंगे, ज़ीरो में सेवन ऐड करेंगे सेवन हो जाएगा, ज़ीरो में थ्री ऐड करेंगे थ्री, ज़ीरो में फोर फोर, सेवन में फाइव ऐड करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व का टू यहाँ लिखेंगे, वन यहाँ लिखेंगे, वन में थ्री ऐड करेंगे फोर हो जाएगा, इस फोर को ऐसे ही लिख लेंगे, ये फाइव हमारा, कॉमा लगा लेंगे, ये तीन नंबर्स के बाद फिर दो नंबर के बाद, तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा five four four two four three seven, ये आ जाएगा। अब हम पार्ट सी की बात कर लेते हैं। तो पार्ट सी हमारा क्या है, eight hundred twenty four into twenty five. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा वन थाउजेंड और वन हंड्रेड में तो हम इसको लिख नहीं सकते, तो हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं, यहाँ पे देखो ये सी वाला पार्ट एट टू फोर, इसको ऐसे ही लिख लेते हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ा तो आसान कर सकते हैं, थोड़ा आसान कैसे करेंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे ट्वेंटी प्लस फाइव। यहाँ पे इसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना आसान है, क्यों, क्योंकि इसको हम सिर्फ टू से मल्टीप्लाई करेंगे और ज़ीरो बढ़ा देंगे। ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, एट टू फोर इंटू ट्वेंटी, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, plus eight two four into five. अब यहाँ पे इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, एट टू फोर। अब यहाँ पे ये ज़ीरो है, ज़ीरो तो आएगा ही आएगा, तो हम क्या करते हैं सिर्फ टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन फोर्टी एट। अब एट ट्वेंटी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये क्या हो जाएगा हमारा eight two four into five. यहाँ पे फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी का ज़ीरो यहाँ लिखेंगे, टू यहाँ लिखेंगे, फाइव टू ज़ा टेन, टेन में टू ऐड करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू यहाँ लिखेंगे और वन यहाँ लिख देंगे। फाइव एट ज़ा फोर्टी, फोर्टी में वन ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी वन। तो यहाँ पे हम लिख देंगे फोर थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब इन दोनों को हम ऐड कर लेते हैं, तो यहाँ पे हम ऐड भी कर लेते हैं सिक्सटीन फोर एट ज़ीरो, और इसको लिख लेते हैं यहाँ पे ज़ीरो टू वन फोर। ये क्या आ जाएगा, ज़ीरो में ज़ीरो ऐड करेंगे ज़ीरो, एट में टू ऐड करेंगे टेन का ज़ीरो, और यहाँ पे वन लिख देंगे, one plus four five, five plus one six, तो सिक्स को यहाँ लिख देंगे, six plus four ten, ten का ज़ीरो यहाँ लिखेंगे और वन यहाँ लिख देंगे, वन प्लस वन टू, तो ये हमारा आंसर आ गया ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। ठीक है, अब हम डी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो डी वाला पार्ट हमें किस तरह से दे रखा है, five hundred four into thirty five. अब यहाँ पे देखो फाइव हंड्रेड फोर पहले लिखा है, थर्टी फाइव हमारा बाद में लिखा है, लेकिन मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है। तो हम क्या करेंगे, इसको पहले लिख लेंगे और इसको बाद में लिख लेंगे। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ई वाला पार्ट Thirty five into five hundred four. अब हम क्या करेंगे, थर्टी फाइव को ऐसे ही लिखा रहने देंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको लिख देंगे फाइव हंड्रेड प्लस फोर। अब यहाँ पे इसको अंदर ले जाएंगे और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, thirty five into five hundred plus thirty five into four. अब ये हमारे लिए आसान हो गया। यहाँ पे हम क्या करते हैं, थर्टी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और दो ज़ीरो बढ़ा देंगे। तो पहले हम दोनों ज़ीरो लिख लेते हैं यहाँ पे। अब थर्टी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या आएगा हमारा, थर्टी फाइव और यहाँ पे फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का फाइव लिखेंगे और टू यहाँ लिख देंगे। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन में टू ऐड करेंगे सेवनटीन, सेवनटीन हम यहाँ लिख देंगे। तो ये हमारा आ जाएगा सेवनटीन फाइव, ठीक है, प्लस थर्टी फाइव को हम फोर से मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिल जाएगा, थर्टी फाइव यहाँ पे फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी का ज़ीरो यहाँ लिखेंगे, टू यहाँ लिखेंगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व में टू ऐड करेंगे फोर्टीन, तो फोर्टीन यहाँ लिख देंगे। यहाँ पे हो जाएगा वन फोर्टी, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे देखो सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इसमें हमें ऐड करना है ज़ीरो फोर वन, ज़ीरो से ज़ीरो ऐड करेंगे ज़ीरो, ज़ीरो में फोर ऐड करेंगे फोर, फाइव में वन ऐड करेंगे सिक्स, सेवन को ऐसे ही लिख देंगे, वन को ऐसे ही लिख देंगे, तो ये हो जाएगा seventeen thousand six hundred forty. यहाँ पे लिख लेंगे सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फोर्टी। तो यहाँ पे हमने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके सारे प्रोडक्ट फाइंड आउट कर लिए। क्वेश्चन समाप्त। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए बस इतना ही।